नमस्कार दोस्तों, ज्ञान विज्ञान के इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए, हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे थे कि सर जो है हमें हमारी कैटेगरी के बारे में आप जानकारी दीजिएगा कि हम जो है किस कैटेगरी के अंदर आएँगे। स्पेशली जो रिक्वायरमेंट थी वो एमडी कैटेगरी की थी, क्योंकि जो आपकी कैटेगरी ओ एच है तो ओ एच कैटेगरी में देखिए आप सभी को पता है कि जो भी आपके मतलब ऑर्थोपेडिक, ऑर्थोपेडिक का मतलब होता है हड्डियाँ, ठीक है, जो भी हड्डियों से प्रॉब्लम होती है वो आपकी ऑर्थोपेडिक में आती है, यानी कि जो भी आपके हाथ या पैर से में प्रॉब्लम है तो वो उस तरीके के जितने भी कैंडिडेट हैं वो सभी आपके ऑर्थोपेडिक हैंडीकैप में आएँगे। जैसे बोथ लेग हो गया, वन लेग हो गया, बोथ आर्म वन आर्म, यानी कि जो भी हड्डियों से संबंधित आपकी समस्याएँ होती हैं वो ओ एच में आती हैं, वो सभी आपको पता ही होगा। इसके अलावा आपकी जो वी एच है वो विजुअली हैंडीकैप, यानी कि आपका जो भी आइज़ में प्रॉब्लम है वो आपके इसमें आ जाएँगे। और जो हेयरिंग हैंडीकैप, हेयरिंग हैंडीकैप है यानी कि जो आपके म्यूट हैं और डीफ हैं वो सब किस में आ जाएँगे, हेयरिंग हैंडीकैप में आ जाएँगे, ठीक है। तो इस तरीके के कैंडिडेट को तो पता ही है हमेशा कि हम किस कैटेगरी के अंदर आएँगे। और इनके भी कोई जो भी आपके कोई क्वेरी हो तो आप हमें बताइएगा, आपके मन में कोई भी डाउट हो तो वो ज़रूर आप हमसे पूछिएगा, कोई भी आपके अपनी कैटेगरी से रिलेटेड। इसके अलावा जो प्रॉब्लम आती है वो सबसे ज़्यादा हैंडीकैप में जो एमडी कैटेगरी है वो एमडी कैटेगरी में आती है, ठीक है। एमडी कैटेगरी के स्टूडेंट्स का कहना है कि सर हमें पता नहीं हम कौन सी कैटेगरी में आएंगे, एमडी कैटेगरी के अंदर कौन आता है, तो आप देख लीजिएगा, इस बारे में हम आपको बताएंगे। देखिए हमने गूगल से ही डाटा लिया हुआ है और हमने काफ़ी चेक करने के बाद जो आपका स्पेशल जो राइट इन्फॉर्मेशन है वो हमने निकाली है। अब इसमें देखिए क्या है, डी प्लस ब्लाइंड। पहली बात तो हम आपको बताना चाहेंगे कि एमडी का मतलब क्या है, MULTIPLE DISABLED, यानी कि जिसमें एक से अधिक आपकी जो डिसेबिलिटी है वो आ जाए वो एमडी कहलाते हैं, यानी कि मल्टीपल, यानी कि जिसके अंदर डॉक्टर को पता नहीं चल पा रहा था कि हम इसका सर्टिफिकेट आपका वी एच का बनाएं या हम इसका ओ एच का बनाएं या एच एच का बनाएं, यानी कि आप कह लीजिएगा एक तरह से V H plus O, V H plus O H, तो वो क्या आ जाएगा, एम डी हो जाएगा। H H plus V H क्या हो जाएगा, एम डी हो जाएगा। वी एच प्लस आपका एच एच यानी कि एम डी हो जाएगा। यानी कि जिसको हड्डियों से भी प्रॉब्लम है और जिसको सुनने में भी प्रॉब्लम है तो वो मल्टीपल में हो जाएगा, और इस तरीके से जिसको देखने में और सुनने में प्रॉब्लम है वो मल्टीपल में हो जाएगा। और अब इसमें देखिए कौन क्या क्या लिखा हुआ है, विजुअल इम्पेयरमेंट यानी कि वी आई आपका हेयरिंग इम्पेयरमेंट, ठीक है। तो वो सब जो अगर इन दोनों को मिलाएंगे यानी कि वी आई को और एच आई को मिलाएंगे तो वो क्या हो जाएंगे आपके M D category, V I plus H I plus मेंटी मेंटल रिडक्शन, यानी कि जो आपके सेरेब्रल पाल्सी हैं वो भी इसमें आ जाएगा, ठीक है।
वी वी आई और मेंटल रिडक्शन है, cerebral palsy plus mental reduction, hearing speech hearing speech visual problems, ठीक है। सेरेब्रल पाल्सी के साथ साथ अगर आपको ये प्रॉब्लम भी है तो फिर आप जो है एमडी category के अंदर आ जाओगे। यानी कि आपके जो है एक से अधिक आपको प्रॉब्लम है, एक ही आपकी category जो है तब आपको डिसाइड नहीं हो पा रही, तो फिर आप जो है एमडी category में, और बाकी आपका जो सर्टिफिकेट है उससे आपको राइट पता चल जाएगा कि आपकी कौन सी category है। यानी कि अगर किसी को लगता है कि मैं एमडी category हूँ, लेकिन आप हमेशा अपने सर्टिफिकेट में ही जाँच कीजिएगा, सर्टिफिकेट में क्या लिखा हुआ है उसी के हिसाब से आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, क्योंकि आपको लग रहा है कि मेरे हाथ में भी प्रॉब्लम है और मुझे दिखने में प्रॉब्लम है, हो सकता है आप, आपके हाथ में थोड़ी प्रॉब्लम हो, डॉक्टर ने आपका सर्टिफिकेट बनाया ही ना हो हाथ का, सिर्फ आपका विजुअली हैंडीकैप हो, तो उसमें लिखा हुआ होगा आप किस तरीके के हैंडीकैप हैं, आपको आपके सर्टिफिकेट से पता चल जाएगा, ठीक है। बाकी जो भी आपके सर्टिफिकेट में लिखा हुआ है उसी के हिसाब से आप फॉर्म अप्लाई कीजिएगा, उसमें ही आपको जो है छूट मिलेगी, उसी में बेनिफिट मिलेगा। अगर आप एच एच और वी एच है तो फिर आपको जो है उसमें ज़ाहिर सी बात है एम डी लिखा हुआ होगा। अगर आपका एम डी नहीं लिखा हुआ है तो फिर आप दोबारा जाइएगा, पता कीजिएगा और आप एम डी का सर्टिफिकेट बनाइएगा, क्योंकि उसमें ज़्यादा फ़ायदा है आपके एम डी के सर्टिफिकेट में। उसके सर्टिफिकेट जो है कम है और V H O I H S के सर्टिफिकेट एम डी के कंपेरिजन में ज़्यादा है, तो आप जो है फिर एम डी का सर्टिफिकेट बनवाने की अपनी कोशिश कीजिएगा और बाकी आप अपने सर्टिफिकेट में ही चेक कीजिएगा कि आपकी category कौन सी लिखी हुई है। अगर आपकी category सही लिखी हुई है तो फिर कोई बात नहीं। ऐसे मान लीजिए आपकी कोई उंगली कटी हुई है, एक उंगली कटी हुई है और आपको लग रहा है कि हम तो जो है ओ एच category में भी है प्लस हमें दिखने में प्रॉब्लम है, तो फिर आपको जो है जिसकी ज़्यादा परसेंटेज होगी उसी के हिसाब से आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा। डॉक्टर हो सकता है आपको उसके मान लो आपकी उंगली कटी हुई है तो उसका सर्टिफिकेट ना बनाए, क्योंकि ऐसे में सर्टिफिकेट नहीं बनाए जाते, सिर्फ आपका जो है फिर विजुअली ही सर्टिफिकेट बनेगा। इस तरीके की अगर आपके एक में प्रॉब्लम ज़्यादा है और एक में कम है और आपके सर्टिफिकेट में वो नहीं लिखा हुआ है तो फिर आपका सर्टिफिकेट के हिसाब से ही लागू होगा। अगर आपको दोनों चीज़ों में ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फिर आप जो है डॉक्टर के पास जाइएगा और अपना सर्टिफिकेट चेक करवाइएगा, उसी के हिसाब से आप देखिएगा कि जो है कौन सी आपकी उसमें category लिखी हुई है। ऐसा हो सकता है आपको सर्टिफिकेट में खुद से समझ ना आ रहा हो तो आप डॉक्टर को जा कर के दिखाइएगा, या फिर आप जो है U D I D card आपका बना हुआ होगा तो उसमें आप जा कर के इन्फॉर्मेशन वहाँ पर अपनी चेक कर लीजिएगा, उससे आपको पता चल जाएगा। बाकी इस चैनल से जुड़े रहिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी हेल्प के लिए हम सदैव तत्पर खड़े हुए हैं और आपके लिए ही हमने ये चैनल बनाया है। जितने भी हैंडीकैप हैं उन सबसे वे सब उन्हीं सभी के लिए हमने ये स्पेशल चैनल बनाया है। जितनी भी आपकी जो भी डाउट है वो आप सेंड करते रहिएगा और हमसे बातचीत करते रहिएगा। धन्यवाद।